क्लास इलेवन में जितने भी बच्चे हैं जिनका फाइनल टर्म का एग्जाम होने वाला है फिजिक्स का, उनसे बच्चों के लिए वीडियो रहेगी। इस वीडियो में हम Previous year questions करेंगे और ऐसी आपके लिए और भी वीडियोस बना देंगे, तो डिस्क्रिप्शन में आपको कंप्लीट playlist का लिंक मिल जाएगा, जहां पर से विजिट करके आप हर एक वीडियो को कंप्लीट देख सकते हैं। अब यहाँ पर जो है फर्स्ट क्वेश्चन में आपको क्या कहा गया है कि आपको ना यहाँ पर एब्सोल्यूट प्रेशर कैलकुलेट करना है at the height of ten metre below the sea level, ठीक है। तो यहाँ पर एब्सोल्यूट प्रेशर आपका क्या होगा, ये आपका सी लेवल है, यहाँ पर मैंने लिख भी दिया है, ये आपका सी लेवल है, और यहाँ पर जो है टेन मीटर, इस सी लेवल से टेन मीटर नीचे आना है और इस वाले पॉइंट पे जो है आपको एब्सोल्यूट प्रेशर फाइंड करना है, ठीक है। और यहाँ पर आपको पता ही है, यहाँ पर आपका एटमॉस्फेरिक प्रेशर भी लग रहा होगा, ठीक है। तो यहाँ पर से हम क्या करते हैं कि आपको एब्सोल्यूट प्रेशर कैलकुलेट करना है, ठीक है। तो एब्सोल्यूट प्रेशर का आपका फॉर्मूला क्या होता है, P A T M plus में रो जी एच, एटमॉस्फेरिक प्रेशर, यहाँ पर जो प्रेशर लग रहा होगा और सी लेवल पे जो प्रेशर लग रहा होगा वही होगा आपका एब्सोल्यूट प्रेशर, इन दोनों को ऐड कर देंगे तो, तो एब्सोल्यूट प्रेशर बराबर एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है one point zero one three into ten की पावर फाइव प्लस में रो जी एच, रो होता है आपका वाटर की डेंसिटी, वाटर की डेंसिटी होगी आपकी टेन की पावर थ्री, ये आपको याद होना चाहिए, वाटर की जो डेंसिटी होती है ना वो आपकी हमेशा टेन की पावर थ्री होती है, ठीक है। और जी की वैल्यू है आपकी टेन और हाइट आपकी कितनी, टेन मीटर, ठीक है। कैलकुलेट कर लेते हैं, ये हो जाएगा आपका one point zero one three into ten की पावर फाइव और ये भी हो गया आपका टेन की पावर फाइव, दोनों में से टेन की पावर फाइव कॉमन आ रहा है, तो absolute pressure is equal to मैं टेन की power five, one point zero one three plus में वन, तो ये हो जाएगा आपका two point zero one three into ten की पावर फाइव, और प्रेशर की यूनिट होती है आपकी न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। और यहाँ पर अगर मैं इसको एटीएम में कन्वर्ट करना चाहूँ तो टेन की पावर फाइव से इसको डिवाइड करना होगा, तो ये हो जाएगा आपका कितना, अप्रॉक्स टू एटीएम हो जाएगा। तो ये हो जाएगा आपका यहाँ पर आंसर। अगले क्वेश्चन में आपको क्या कहा है कि आपको ना यहाँ पर परसेंटेज इंक्रीज इन लेंथ बताना है of a copper wire when its temperature is increases by one thousand degree Celsius. तो बहुत ही ज़्यादा सिंपल सा क्वेश्चन है, बस आपको जो है फॉर्मूला आना चाहिए, ठीक है। तो डेल्टा एल का आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए, ये होता है आपका एल अल्फा डेल्टा टी, और यहाँ पर मैं आपको अल्फा की वैल्यू बता देता हूँ। और ये जो आपका अल्फा है ना, ये होता है आपका कोएफिशिएंट ऑफ लीनियर एक्सपेंशन, ठीक है। और यहाँ पर जो है इसकी वैल्यू है यहाँ पर वन पॉइंट फोर इंटू टेन की पावर माइनस थ्री डिग्री पर सेल्सियस, ठीक है। तो इसकी वैल्यू आपको क्वेश्चन में देंगे, इसकी कोई दिक्कत नहीं है, बस आपको फॉर्मूला याद होना चाहिए, ठीक है। डेल्टा एल बराबर एल अल्फा डेल्टा टी, ठीक है। तो यहाँ पर सारी सारी चीज़ें आपको गिवन है, बस आपको यहाँ पर परसेंटेज इंक्रीज बताना है इन लेंथ, ठीक है। तो परसेंटेज का मतलब आपको पता होना चाहिए, परसेंटेज का मतलब क्या होता है, ये होता है आपका किसी भी चीज़ में चेंज। यहाँ पर आपको चेंज किसमें बताना है, लेंथ में बताना है, तो इसलिए मैं एल की बात करूंगा। तो change in length divide by original length, ठीक है, इन टू में हंड्रेड, ये होता है आपका परसेंटेज, ठीक है। उसी का अप्लाई हम यहाँ पे करते हैं। डेल्टा एल, एल को मैं नीचे ला रहा हूँ इस वाले फॉर्मूले में कन, कन्वर्ट करने के लिए, इज इक्वल टू में अल्फा डेल्टा टी, ठीक है। अब यहाँ पर जो है हंड्रेड भी है मल्टीप्लाई में, तो दोनों साइड क्या कर दिया, मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड, ठीक है। ये आपका क्या हो गया, ये हो गया आपका परसेंटेज इंक्रीज इन लेंथ, और यहाँ पर अल्फा की वैल्यू 1.4 इंटू टेन की पावर माइनस थ्री यहाँ से लिख दिया, और डेल्टा टी टेम्परेचर में कितना इंक्रीज आ रहा है, ये आ रहा है आपका हंड्रेड डिग्री सेल्सियस, तो टेन की पावर थ्री, और ये आपका हंड्रेड, तो ये हो गया, इससे तो ये कैंसिल हो गया, और ये बचा आपका हंड्रेड की वन पॉइंट फोर से हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा आपका एक सौ चालीस। तो इतने परसेंट जो है आपकी लेंथ में क्या हो जाएगा, इंक्रीजमेंट। अगले क्वेश्चन की बात करें तो बहुत ही ज़्यादा सिंपल सा क्वेश्चन रहेगा। इसमें आपको प्रूफ करना है कि जो आपका बीटा होता है ना वो टू टाइम्स ऑफ अल्फा होता है, ठीक है। बहुत ही ज़्यादा सिंपल सा क्वेश्चन है। बीटा की बात करें तो यहाँ पर बीटा को हम कहते हैं कोएफिशिएंट ऑफ एरियल एक्सपेंशन, ठीक है, और अल्फा को मैंने आपको बताया था कोएफिशिएंट ऑफ लीनियर एक्सपेंशन, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मैं यहाँ पर आपके लिए एक यहाँ पर रेक्टेंगल की शीट लेता हूँ जिसकी जो लेंथ है वो है आपकी कैपिटल एल, स्मॉल एल और ब्रेथ है आपकी स्मॉल बी, ठीक है। अब हमने इसको क्या किया, सबसे पहले इसका जो है एरिया लिख लेते हैं। एरिया आपका होता है लेंथ इंटू ब्रेथ। जब हमने इसको हीट किया, व्हेन इट इज हीटेड, तो हीट करने से क्या होगा, इसकी लेंथ में कुछ एक्सपेंशन होगा, इसकी ब्रेथ में कुछ एक्सपेंशन होगा, ठीक है। तो यहाँ पर डेल्टा एल जो है आपका लेंथ में एक्सपेंशन है, इज इंक्रीज इन लेंथ, और अगर मैं डेल्टा बी की बात करूं इज इंक्रीज इन ब्रेथ, ठीक है। तो अब यहां पर से जो आपका एरिया होता है वो होता है आपका लेंथ इंटू ब्रेथ। अब हमने जब इसको हीट कर दिया तो इसमें कुछ ना कुछ एक्सपेंशन आया होगा लेंथ में भी और ब्रेथ में भी, तो उस एक्सपेंशन को हमने नाम क्या दे दिया, डेल्टा एल और डेल्टा बी। तो यहाँ पर से ए प्लस डेल्टा ए ये किसके बराबर होगा, ये होगा आपका एल प्लस डेल्टा एल और बी प्लस डेल्टा बी के, क्योंकि दोनों में कुछ ना कुछ चेंज आया तो उसी चेंज को हमने यहाँ पर ऐड कर दिया, ठीक है। तो यहाँ पर से इन दोनों में से मैं ए को कॉमन ले रहा हूँ, वन, ये बचेगा आपका one plus delta A by A, इसमें से कॉमन लिया एल और इसमें से लिया बी, ये हो गया आपका one plus delta L by L और यहाँ पर हो जाएगा आपका one plus delta B by B. अब यहाँ पर से आपका <coughs> लेंथ और ब्रेथ का जो यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन है लेंथ और ब्रेथ का, ये आपका क्या है, एरिया को रिप्रेजेंट करता है, और ए क्या है, ए भी आपका एरिया, दोनों को कैंसिल कर सकते हैं। और यहाँ पर one plus delta A by A is equal to, अब जो है यहाँ पर से इन दोनों का हम क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं, ये हो जाएगा आपका one plus delta B by B plus में डेल्टा एल बाय एल, एक बार एक बार वन की इन दोनों से मल्टीप्लाई की, डेल्टा एल बाय एल की इन दोनों से मल्टीप्लाई की, तो delta L delta B divide by L into B. अब यहाँ पर जो है ना एक कमाल की चीज़ होगी, हम जो है इसको ना नेग्लेक्ट कर रहे हैं, इसकी वैल्यू हम जीरो कर रहे हैं। क्यों जीरो कर रहे हैं वो समझना। किसी भी चीज़ में अगर हम उसको हीट करेंगे तो ये जो है आपका मेटल का सरफेस है, इसमें जो है बहुत ही कम एक्सपेंशन होगा, इसकी जो वैल्यू होगी बहुत ही ज़्यादा, इसकी वैल्यू बहुत ही ज़्यादा कम होगी और इसकी भी वैल्यू बहुत ही ज़्यादा कम होगी, और बहुत ही ज़्यादा कम वाली वैल्यू अगर आपस में मल्टीप्लाई होती है तो वो और भी कम हो जाती है, ठीक है। जैसे कि आप 0.1 लो और 0.2 से उसको मल्टीप्लाई करो, ये आपका आ जाएगा 0.02, ठीक है। ये इन दोनों से भी और भी कम आ गया, ठीक है। तो यहाँ से आपको समझ में आ रहा होगा, अगर दो हमने छोटी वैल्यू ली, उन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई किया तो वो दोनों क्या होंगी, वो दोनों अपने आप से भी छोटी होंगी, ठीक है। तो ये वाली वैल्यू होगी आपकी स्मॉलर, और ये दोनों जो वैल्यू है ये ओरिजिनल लेंथ और ब्रेथ है। तो ओरिजिनल लेंथ और ब्रेथ मान लो हमने ले लिया इसको थ्री इंटू टू का, ठीक है। तो ये इसका एरिया क्या हो जाएगा, ये हो गया आपका सिक्स। तो ऊपर आपका लिखा हुआ है zero point zero two divide by six, ठीक है। इसको डिवाइड करेंगे तो आपका ये कितना आ जाएगा, तो ये आ जाएगा आपका जीरो पॉइंट जीरो थ्री के आसपास आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कि ये कितनी छोटी सी वैल्यू आ रही है, अगर हम इसको नेग्लेक्ट कर दें तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो हमने इसको नेग्लेक्ट कर दिया इस पूरी वैल्यू को, ठीक है। इस पूरी वैल्यू को अगर हमने जीरो मान लिया तो बचा हमारा क्या, one plus delta A by A is equal to one plus delta B by B plus में डेल्टा एल बाय एल, वन से वन कैंसिल हो गया। अब जो आपका डेल्टा ए है ये आपका किसके बराबर होगा, A into beta into delta T, और यहाँ पर से जो आपका डेल्टा बी और डेल्टा एल क्या होगा, ये होगा आपका डेल्टा बी बराबर होगा किसके, B alpha into delta T, और डेल्टा एल बराबर होगा किसके, एल अल्फा डेल्टा टी के बराबर। तो इन दोनों की वैल्यू हम यहाँ पे पुट कर देते हैं, लेंथ की वैल्यू इसमें पुट कर देते हैं, ब्रेथ की वैल्यू इसमें पुट कर देते हैं। तो ये हो जाएगा हमारा क्या, एरिया की जगह पे लिख दिया मैंने, डेल्टा ए की जगह पे लिख दिया ये पूरा, तो A beta delta T divide by A बराबर ऐसी डेल्टा बी की जगह पे ये B alpha delta T divide by B plus में डेल्टा एल की जगह पे L alpha delta T divide by L, L से एल कटा, बी से बी कटा, ए से ए कट गया, डेल्टा टी से डेल्टा टी, बीटा आ गया आपका अल्फा प्लस अल्फा, तो जो कि हो गया आपका टू अल्फा, और यही हमें क्वेश्चन में प्रूफ करना था। ऐसे ही हमारा इसमें एक और होता है शो डैट, सेम इसी कंसेप्ट से होगा, बस वहां पर जो है आपको क्यूबॉइड कंसिडर करना होगा, गामा बराबर थ्री अल्फा, इसको बोलते हैं हम कॉफिशिएंट ऑफ वॉल्यूमेट्रिक एक्सपेंशन, और ये होता है आपका कॉफिशिएंट ऑफ लीनियर एक्सपेंशन। तो कई बार इन दोनों कंसेप्ट पर जो है आपका सवाल आया, show that gamma is equal to three alpha and अभी वाला show that beta is equal to two alpha. और ये भी ध्यान रखना कि इन तीनों का जो रेशियो है अल्फा बीटा और गामा का, ये होता है आपका one ratio two ratio three. तो कई सवाल इस कंसेप्ट पे भी आ जाते हैं और वन मार्क्स में कभी कभार इसको भी पूछ लिया जाता है, तो ये आपको ध्यान में रहना चाहिए। या मैं आपको एक बार ना इसको प्रूफ ही कराया तो ये जो है इससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रूफ है, आपको इसमें दिक्कत हो सकती है। मैं इसका प्रूफ आपको अभी करा देता हूँ एक क्वेश्चन के बाद, ठीक है। तो अगले क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पर आपको बोला गया the value of G at the surface of earth is 9.8 metre per second square, the height above surface at which G decreases to 4.9 metre per second square, ठीक है। बहुत ही ज़्यादा सिंपल सा क्वेश्चन रहेगा। यहाँ पर आपको बोला गया कि अर्थ की सरफेस पे जो जी की वैल्यू है ना, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, ये है आपकी 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। यहाँ पर आपको ऐसी हाइट बतानी है अर्थ के सरफेस के ऊपर, यानी एच हाइट आपको कैलकुलेट करनी है जहां पर जो आपकी जी की वैल्यू है वो कितनी हो जाए, वो हो जाए आपकी G dash is equal to 4.9 metre per second square, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पर हाइट बतानी है कि आपकी हाइट कितनी होगी। तो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर जो है सबसे पहले आपको जी डैश का फॉर्मूला मालूम होना चाहिए। ये होता है आपका क्या, जी बटे वन प्लस एच बटे आर का होल स्क्वायर। अब यहाँ पर आपको दिख रहा होगा जो आपका ये जी डैश है, ये आपका क्या है, G by two, G by two हो गया, क्योंकि 9.8 का अगर हम आधा करें तो 4.9 होता है। तो यहाँ पर से मैं जी डैश की वैल्यू जी बाय टू लिख देता हूँ, इज इक्वल टू जी बट्टे वन प्लस एच बट्टे आर का होल स्क्वायर। जी से जी कटा, इसको मैं उ-, उधर ले जा रहा हूँ, इस पूरे को उधर ले जा रहा हूँ और टू को उधर भेज दे रहा हूँ। क्या हो जाएगा हमारा वन प्लस एच बट्टे आर इस पूरे का whole square is equal to मैं टू को उधर भेज दिया, इस पूरे को उधर भेज दिया, ठीक है। इधर रूट भेजा तो वन प्लस एच बट्टे आर इज इक्वल टू मैं अंडर रूट टू। अब अंडर रूट टू की वैल्यू क्या होती है, 1.414 होती है आपकी अंडर रूट टू की वैल्यू, ठीक है। आपको पता होना चाहिए, स्टैंडर्ड वैल्यू है। Under root two, under root three, under root five की वैल्यू आपको यहाँ पर पता होना चाहिए। अब वन को इधर ले आते हैं, ये हो जाएगा आपका माइनस वन, वन यहाँ पर से हट जाएगा और ये हो जाएगा आपका कितना, जीरो पॉइंट फोर वन फोर। तो यहाँ पर से कितनी हाइट पे जाएँगे, ये हो जाएगा आपका zero point four one four into R. तो यहाँ पर से हम हाइट कैलकुलेट कर लेते हैं। ये हो गया आपका कितना, आर की वैल्यू होती है आपकी रेडियस ऑफ अर्थ, आर की वैल्यू होती है सिक्स फोर डबल जीरो किलोमीटर। अब यहाँ पर से इन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ये हो जाएगा आपका कितना, sixty four into forty one कर लेते हैं, ठीक है। तो सिक्सटी फोर और ये हो गया आपका कितना सिक्सटीन और ये हो गया आपका चौबीस और एक पच्चीस। अब यहाँ पर से ये हो गया आपका चार, बारह, छः और ये दो, ठीक है, टू सिक्स टू फोर, ठीक है। और यहाँ पर है आपके दो जीरो और यहाँ पर था हमना हमारा जीरो पॉइंट फोर था, तो दो के बाद पॉइंट लगाना है, एक दो, यहाँ पे पॉइंट लगा दिया। और यहाँ पर से height is equal to two six to four kilometre. तो जब हम इतनी हाइट ऊपर जाएँगे अर्थ की सरफेस पे, अर्थ की सरफेस से अगर हम इतनी हाइट ऊपर गए तो यहाँ पर जो आपकी एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है ना, वो एग्जैक्टली जी बाय टू हो जाती है, ठीक है। तो this is the height at which G becomes Half of its value on surface of earth. Earth की सरफेस से कितनी हो जाती है? हाफ हो जाती है। तो जैसे कि मैंने आपको बोला था, एक क्वेश्चन के बाद आपको मैं gamma is equal to three alpha ये आपको मैं प्रूव कराऊँगा। तो स्टार्ट करते हैं। अब जो है यहाँ पर गामा की, गामा का आपको जो है कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए। गामा आपका क्या होता है? ये होता है आपका कॉफिशिएंट ऑफ वॉल्यूमेट्रिक एक्सपेंशन, ठीक है। वॉल्यूमेट्रिक मतलब होता है किसी भी चीज का वॉल्यूम, ठीक है। वॉल्यूम होता है आपका जैसे क्यूबॉइड हो गया, क्यूब हो गया, ये सारी की सारी चीजें आपकी जो है वॉल्यूम में कंसीडर की जाती हैं। तो यहाँ पर गामा का यूज होता है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने मान लिया इस प्रकार से आपका एक क्यूबॉइड है जिसकी लेंथ, ब्रेथ और हाइट है आपकी क्या, एल बी एच। तो इसकी लेंथ, ब्रेथ और दिस इज हाइट, ठीक है। अब यहाँ पर जो है अगर मैं वॉल्यूम की बात करूं, वॉल्यूम आपका क्या हो जाएगा, एल बी एच। अब यहाँ पर जो आपका डेल्टा वी होगा वो होगा आपका इंक्रीज इन वॉल्यूम, और डेल्टा एल की बात करें तो increase in length, delta B की बात करें तो increase in breadth, delta H की बात करें तो इंक्रीज इन हाइट, ठीक है। अब यहां पर से again when it is heated, तो हीट करने पे इसकी लेंथ, ब्रेथ और हाइट में कुछ ना कुछ चेंज आएगा, तो उस चेंज को हमने मान लिया increase in length, increase in breadth और इंक्रीज इन हाइट। तो यहाँ पर से इसका जो वॉल्यूम होगा वो उन, उसमें जो है डेल्टा वी हम ऐड कर देंगे, तो वॉल्यूम प्लस डेल्टा वी, क्योंकि हमने इसको जब एक्सपेंड किया, जब हमने इसको हीट किया तो ये थोड़ा सा इसमें एक्सपेंशन होगा लेंथ, ब्रेथ और हाइट में, और इन सारी चीज़ों में जब थोड़ा बहुत एक्सपेंशन होगा तो वॉल्यूम में भी कुछ ना कुछ एक्सपेंशन होगा, तो जिसकी वजह से यहाँ पर जो है वॉल्यूम में कुछ चेंज आएगा, तो इस वाले चेंज को हमने इसमें ऐड कर दिया, प्लस में L plus delta L, B plus delta B, H plus delta H.
अब अगेन पिछली बारी की तरह वी को कॉमन लिया, one plus delta V by V, ये हो गया आपका क्या, एल कॉमन लिया, ये हो गया आपका one plus delta L by L, यहाँ पर से बी कॉमन लिया, one plus delta B by B, यहाँ पर से एच कॉमन लिया, one plus delta H by H, L B H को एक साइड एक साइड कर लिया तो volume one plus delta V by V बराबर L B H, one plus delta L by L, one plus delta B by B, one plus delta H by H. अब एल बी एच से वॉल्यूम गया क्योंकि वॉल्यूम आपका क्या होता है एल बी एच, और यहाँ पर से अब मैं आपको बता देता हूँ, अब आपको जो है ना यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन करना है, ठीक है। बहुत सारे बच्चे डरते हैं इस वाले मल्टीप्लिकेशन को देख के, पर आपको डरना नहीं है, बहुत सारी चीज़ें इसमें जो है नेगलेक्ट हो जाएंगी और उनकी वैल्यू यहाँ पर जीरो हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर से one plus delta V by V, अब इसको मल्टीप्लाई करना है। सबसे पहले हम इन दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं, फिर लास्ट में इसको मल्टीप्लाई कर देंगे। इन दोनों मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, one plus delta B by B plus में delta L by L plus में delta L delta B divide by L B. अब ये हो गया आपका one plus delta H by H. अब यहाँ पर मैंने आपको बताया था इसको हम क्या कर देंगे, नेगलेक्ट कर देंगे, जिसकी वैल्यू क्या हो जाएगी जीरो। तो one plus delta V by V बराबर one plus delta L by L plus में डेल्टा बी बाय बी, ये आपका जीरो हो गया। One plus delta H by H. अब इन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई कर देते हैं, one plus delta V by V. यहाँ पर जो है मल्टीप्लिकेशन ज़्यादा है, बाकी कैलकुलेशन तो आपकी ईजी है, ठीक है। ये हमारा नेगलेक्ट हो गया। अब दोबारा से यहाँ पर एक और टर्म आएगा जिसको हम दोबारा से नेगलेक्ट कर देंगे, तो ये हो जाएगा आपका सबसे पहले वन की इस पूरे से मल्टीप्लाई की, one plus delta L by L plus में डेल्टा बी बाय बी, और फिर इस पूरे की कर दी, ये हो गया आपका delta H by H plus में delta L delta H divide by L H और प्लस में डेल्टा बी डेल्टा एच, एक बार इसकी मल्टीप्लाई की, एक बार इसकी मल्टीप्लाई की और एक बार इसकी की। तो दोबारा से इन दोनों की वैल्यू जीरो हो जाएगी क्योंकि दोनों की दोनों बहुत ही ज़्यादा छोटी वैल्यूज होंगी जिनको हम यहाँ पर रिजेक्ट कर रहे हैं। वन से वन भी कट गया, डेल्टा वी बाय वी बराबर delta L by L plus में delta B by B plus में डेल्टा एच बाय एच। अब यहाँ पर से हम क्या करेंगे, जो आपका यहाँ पर डेल्टा वी का फॉर्मूला होता है वो आपका क्या होता है, gamma times of V delta T, और यहाँ पर डेल्टा एल और डेल्टा बी और डेल्टा एच, तीनों में से आप किसी भी एक का लिख सकते हैं।
और यहाँ पर ये हो जाएगा आपका क्या, एल अल्फा डेल्टा टी, और अगर हमें हाइट चाहिए तो H alpha delta T, breadth चाहिए तो बी अल्फा डेल्टा टी। तो यहाँ पर सारी सारी वैल्यूज को पुट कर देते हैं। ये हो जाएगा आपका यहाँ पर gamma V delta T divide by V is equal to L alpha delta T divide by L plus में डेल्टा बी की जगह B alpha delta T divide by B plus में डेल्टा एच की जगह H alpha delta T divide by H. इससे ये गया, इससे ये गया, इससे ये गया, delta T delta T delta T delta T, V से वी गया, बचा आपका यहाँ पर गामा बराबर अल्फा अल्फा अल्फा, जो कि हो जाएगा आपका थ्री अल्फा। और यही हमें क्या करना था, प्रूफ करना था। और यहाँ पर से आपको दिख ही रहा है कि हमने अभी दो रिलेशंस निकाले, पहला है आपका बीटा बराबर दो अल्फा और यहाँ पर दूसरा रिलेशन है आपका क्या, गामा बराबर थ्री अल्फा। अल्फा की वैल्यू निकाला जाए तो ये हो जाएगा आपका गामा बट्टे तीन, और यहाँ पर से अल्फा की वैल्यू निकाला जाए तो बीटा बट्टे दो। तो यहाँ पर से दोनों के दोनों अल्फा की वैल्यू है, तो मैं लिख सकता हूँ बीटा बट्टे दो बराबर गामा बट्टे तीन, और ये किसके बराबर है, ये दोनों की दोनों वैल्यूज अल्फा के बराबर है, ठीक है। तो रेशियो की बात करें तो रेशियो आपका क्या रहा है, alpha ratio beta ratio gamma is equal to one ratio two ratio three. अगले क्वेश्चन की बात करें तो थर्मोडायनेमिक्स से रहेगा। यहाँ पर आपको बोला गया calculate the amount of work done when a gas is slowly expanded in such a way that its final volume becomes four times of initial volume keeping temperature 27 degree Celsius constant. And यहाँ पर लॉग टू की वैल्यू गिवन है बेस पर टेन, और यहाँ पर आर की वैल्यू गिवन है। आर जो है ना, यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ, कैलकुलेशन इजी करने के लिए इसको हम ट्वेंटी फाइव बाय थ्री लिख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो है ना बहुत सारी जगह पे जो है ना थ्री का आपका कैलकुलेशन, कैलकुलेशन में ना यूज आ जाएगा और यहाँ पर से थ्री आपका कट जाएगा, ठीक है। तो आपको यहाँ पर बार बार इससे मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं है, आप इससे मल्टीप्लाई करेंगे तब भी आपका आंसर सही आएगा, ठीक है। और इस वाले टेम्परेचर को आपको किसमें रखना है, केल्विन में रखना है, ठीक है। आपको जान के सेल्सियस में दिया जाएगा, पर आपको रखना किसमें है, केल्विन में रखना है, ठीक है। केल्विन में चेंज करने के लिए आपको पता ही होगा, यहाँ पर जो है केल्विन में चेंज करने के लिए हम इसमें टू सेवेंटी थ्री जो है इसमें ऐड कर देते हैं, तो twenty seven plus two seventy three जो कि हो जाएगा आपका कितना, तीन सौ केल्विन। ये हो गया आपका टेम्परेचर, ठीक है। तो यहाँ पर से वर्क डन का आपका फॉर्मूला होता है इन कौन से प्रोसेस में, आइसोथर्मल प्रोसेस में, ठीक है। तो यहाँ पर से two point three zero three N R T लॉग बेस पर ten V two by V one. V two आपका फाइनल प्रेशर है, फाइनल प्रेशर आपका कितना हो गया, फोर टाइम्स ऑफ इनिशियल। तो इनिशियल को मान लिया हमने वी वन और फाइनल हो गया आपका V one, four times of V one. तो वी वन से वी वन गया, यहाँ पर बचा आपका फोर, तो वर्क डन बराबर two point three zero three N R T log base पर टेन है और यहाँ पर है आपका फोर। वर्क डन बराबर हो जाएगा आपका two point three zero three, N की वैल्यू यहाँ पर वन होगी और आर की वैल्यू कितनी होगी पच्चीस बट्टे तीन, जैसे कि मैंने आपको बताया, और टेम्परेचर आपका तीन सौ डिग्री केल्विन, तीन सौ केल्विन। और ये हो गया आपका कितना, इसको मैं लिख सकता हूँ लॉग बेस पर टेन टू की पावर टू, और लॉग की प्रॉपर्टी होती है ये जो इसकी पावर होता है वो आगे आ जाता है, तो टू लॉग बेस पर टेन और ये टू, और इसकी वैल्यू हमें गिवन है, ये कितनी है, ये है आपकी zero point three zero one. तो इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देते हैं, ये आ जाएगा आपका कितना two multiply by zero point three zero one, तो ये हो गया आपका जीरो पॉइंट सिक्स जीरो टू, ठीक है। इससे ये गया हंड्रेड, वर्क डन बराबर two point three zero three into में ये हो गया आपका कितना पच्चीस सौ, पर सौ की मल्टीप्लाई हम इसमें कर देते हैं, तो पच्चीस मल्टीप्लाई बाय ये हो गया आपका सिक्सटी पॉइंट टू। तो कैलकुलेशन आप ऐसे भी इजी कर सकते हैं, पच्चीस को आप लिख सकते हैं कितना, इसको मैं लिख, लिख देता हूँ यहाँ पर हंड्रेड डिवाइड बाय फोर, इसको हम पच्चीस कहते हैं, ठीक है। तो वर्क डन बराबर two point three zero three into में hundred by four into sixty point two, इसको इससे काट दिया, ये हो गया आपका कितना पंद्रह, अप्रॉक्स मैंने पंद्रह माना है, ठीक है। तो यहाँ पर से पंद्रह की हम इससे मल्टीप्लाई कर देते हैं, ये हो जाएगा आपका two point three zero three into में फिफ्टीन, तो ये हो गया आपका कितना पैंतालीस, और ये हो गया आपका पैंतालीस, तो चार कैरी, और ये हो गया आपका तीस, और ये चौंतीस, तीन के बाद पॉइंट लगाना है, एक दो तीन, thirty four point five four five और मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड, तो वर्क डन बराबर three four five four point five joule, इतना आपका इस वाले केस में वर्क डन आ जाएगा। तो इस वीडियो में इतना ही। बाकी अब मैं आपको जो है ना यहाँ पर मैं आपको ना कुछ टिप्स बता देता हूँ जो आपके इंपॉर्टेंट यहाँ पर आपके पेपर में काम आएँगे, ठीक है। तो यहाँ पर ना आपको जो है यहाँ पर क्या ध्यान देना है, आपको जो है यहाँ पर जितनी मैंने आपको क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कराई है इनको आपको दोबारा से करना है। क्वेश्चन की प्रैक्टिस आपको अगेन अटेम्प्ट करनी है, ठीक है। इनको आप किसी भी रफ कॉपी में क्वेश्चंस को, क्वेश्चंस के साथ साथ इनकी एक बार आप लिस्ट बना लेना, मतलब इन सभी के सॉल्यूशन कर लेना और इसके बाद दोबारा से इनकी प्रैक्टिस करना, ठीक है। और इसके साथ साथ आपको जो है अपने नोट्स को रिवाइज करना है, क्लास नोट्स को, ये हो गया। अब इसके साथ साथ आपको जितने मैं यहाँ पर क्वेश्चंस करा रहा हूँ ना, अगर आपको इनकी थ्योरी पीछे की रिवाइज नहीं हो रही तो आपको क्या करना होगा, आपके नोट्स के जो भी आपके वो वाले कंसेप्ट हैं जो इन क्वेश्चंस में यूज हो रहे हैं वो आपको पढ़ना है, ठीक है। इन कंसेप्ट को आपको पढ़ना है, ठीक है, इन कंसेप्ट्स को आपको पढ़ना है, ठीक है। तो ये सारे सारे आपके जो है की पॉइंट्स हो सकते हैं मेरी तरफ से, बाकी आपको जैसा लगता है आप वैसा कर सकते हैं। बाकी नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं किसी और साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।